हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। SSC GD फाइनल मेरिट का हम लोग वेट कर रहे हैं। फाइनल मेरिट आने से पहले बहुत सारे डाउट्स हमारे दिमाग में रहते हैं, कैंडिडेट्स को बड़ा डर लगा हुआ है, टेंशन में है। बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया को हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर कट ऑफ मेल कैंडिडेट्स के लिए। देखिए दोस्तों, बॉर्डर या नक्सल जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं, यदि आप जनरल डिस्ट्रिक्ट में आपका नाम आया है, यानी आपके मार्क्स जो हैं वो जनरल डिस्ट्रिक्ट के कट ऑफ से ज़्यादा है, तो आप जनरल डिस्ट्रिक्ट में आपका नाम आ गया है। अब कैंडिडेट्स को ये डाउट होता है कि मैं जनरल डिस्ट्रिक्ट की मेरिट में नहीं आ पाता हूं तो क्या मुझे आउट कर दिया जाएगा? कतई आउट नहीं किया जाएगा आपको। यदि आप जनरल डिस्ट्रिक्ट के कट ऑफ में नहीं आते हैं तो आप ऑटोमेटिक बॉर्डर या नक्सल जैसा भी आपका एरिया होगा उसमें आप शिफ्ट हो जाएंगे। दूसरा डाउट जो है वो आपके लिए ये क्लियर कर देना चाहते हैं यहाँ पे कि बॉर्डर या नक्सल की वैकेंसी यदि खाली रह जाती है तो संबंधित राज्य को, संबंधित कैटेगरी को जो एक्सेस कैंडिडेट्स होते हैं, जो जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया में सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं, उनको मार्क्स के आधार पे बॉर्डर या नक्सल में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है ऑटोमेटिक। ये रूल है इस, और ये अब से नहीं है, ये 2011 की जो एसएससी थी उससे पहले से भर्ती का ये नियम चला आ रहा है। अब देखिए, सबसे पहले हम अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं। यूआर कैटेगरी में सिर्फ 47 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, जबकि यहाँ पर वैकेंसी आपको बता देता हूँ, अरुणाचल की यूआर की 122 वैकेंसी है। तो ये 47 जो कैंडिडेट्स हैं, कोई कट ऑफ नहीं रहेगा, जो इसमें फिट हो गए हैं वो सभी भर्ती हो जाएंगे। आसाम बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की यदि हम बात करते हैं तो आसाम में एससी, एससी की 18 वैकेंसी है। 18 पे देखिए चौवन कैंडिडेट्स यानी 3 गुना कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। साढ़े चालीस यहाँ पर मार्क्स रहा है, तो इसको <clears throat> साढ़े चालीस डेढ़ नंबर इसमें आप बढ़ा दीजिए और 42 तक जो मार्क्स हैं, 42 से ऊपर वो कैंडिडेट्स यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। एसटी आसाम की बात करते हैं, 96 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और 32 वैकेंसी है, तो वही डेढ़ से 2 नंबर आप इसमें बढ़ा दीजिए। ओबीसी दो सौ तेरह वैकें-, दो सौ तेरह कैंडिडेट्स हैं और ओबीसी के लिए 71, तो वही दोस्तों 2 नंबर तक आप यहाँ पे भी इजाफा कर दीजिए। और यूआर में 411 कैंडिडेट्स हैं और 137 वैकेंसी हैं, पूरा पूरा 3 गुना है दोस्तों, 3 नंबर तक यहाँ पर इजाफा हो जाएगा। वो कैंडिडेट्स जो है इकतालीस पॉइंट सिक्स थ्री पे कट ऑफ है और जिनको प्लस 3 इसमें यदि हम कर देते हैं तो चौवालीस पॉइंट छः तीन से ऊपर जो है वो कैंडिडेट्स यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे।
बिहार बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो बिहार में सिर्फ एसएसबी की वैकेंसी है। बिहार में बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए टोटल 902 वैकेंसी हैं बिहार के लिए। बिहार एससी की हम बात करते हैं तो एससी 444 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और बिहार एससी एक सौ इक्यानवे, वन नाइन वन कैंडिडेट्स जो है, सॉरी वन नाइन वन वैकेंसी है। तो एक सौ इक्यानवे पूरा पूरा तीन गुना नहीं होता है, ये चार सौ चौवालीस हैं। इसमें से आप हंड्रेड कैंडिडेट्स आप आउट कर दीजिए, दो सौ कैंडिडेट्स लेने हैं लगभग, और उसमें से तीन सौ, सवा तीन सौ कैंडिडेट्स अवेलेबल होंगे। डेढ़ से दो नंबर का आप इजाफा यहाँ पे कर दीजिए। एसटी जो है, एसटी उन्नीस कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और सात वैकेंसी है, ढाई नंबर तक आप इजाफा यहाँ पे कर दीजिए। ओबीसी 480 है और ओबीसी की वैकेंसी की हम बात करते हैं तो बिहार ओबीसी एक सौ तिरानवे वैकेंसी है, 193 वैकेंसी है। तो ये भी दो नंबर तक का इसमें इजाफा हुआ। यूआर तेरह सौ इक्यासी कैंडिडेट्स हैं और 511, पूरा पूरा तीन गुना ये भी नहीं होता है, फिफ्टी नाइन पॉइंट ढाई से तीन नंबर तक का यहाँ पे इजाफा आप कर दीजिए। गुजरात की हम बात करते हैं, Gujarat SC 38 candidates available हैं, जबकि गुजरात एससी की जो वैकेंसी है वो 15 है, 15 है, लगभग तीन गुना पूरा नहीं होता है, एक नंबर, एक से डेढ़ नंबर का से ज़्यादा नहीं बढ़ेगा यहाँ पे। S T ninety nine candidates हैं और वैकेंसी 33 है, पूरा पूरा तीन गुना है, यहाँ पर दो से ढाई नंबर तक का इजाफा हो जाएगा। ओबीसी एक सौ सतहत्तर, forty six point six four पे रहा है और ओबीसी गुजरात की बात करते हैं तो फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन पे कैंडिडेट्स जो है वो अवेलेबल हैं एक सौ सतहत्तर, पूरा पूरा तीन गुना है, तो यहाँ पे दो से ढाई नंबर का इजाफा यहाँ पर हो जाएगा। यूआर 330 वैकेंसी है, एक सौ दस, सॉरी एक सौ दस वैकेंसी है, 330 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, तो तीन गुना है, तीन गुना का मतलब है यहाँ पे ढाई से तीन नंबर का इजाफा गुजरात का भी आप लगा लीजिए इसमें। हिमाचल प्रदेश एससी के सिर्फ दो ही कैंडिडेट अवेलेबल हैं। हिमाचल प्रदेश की हम बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश वैकेंसी जो है वो एससी की छः वैकेंसी है, यानी कि दोनों कैंडिडेट जो है फिट होते ही भर्ती हो जाएंगे। हिमाचल एसटी का सिर्फ एक ही वैकेंसी है और तीन कैंडिडेट्स हैं। अब ये तीनों यदि फिट हो गए हैं तो कट ऑफ देखिए कहाँ जाएगी, जो सबसे ज़्यादा मार्क्स इस कैंडिडेट को हैं वो फिट भर्ती होंगे, यदि एक ही फिट हुए हैं तो वो भर्ती होंगे यहाँ पे।
हिमाचल प्रदेश ओबीसी की बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश ओबीसी एक भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है, जबकि पाँच वैकेंसी वहाँ पर ओबीसी की है। अब ये पाँच वैकेंसी जो है वो हिमाचल प्रदेश बॉर्डर की जो खाली रह रही है, ये वैकेंसी शिफ्ट हो जाएगी हिमाचल के जो जनरल डिस्ट्रिक्ट के जो कैंडिडेट्स होंगे ये उनको चली जाएगी। हिमाचल यूआर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के 39 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और 13 यहाँ पर वैकेंसी है, तीन गुना रह जाता है। तो ये तीन गुना में देखिए दोस्तों, यहाँ पे बता दूँ आपको कि 40.25 है, तो दो नंबर तक का यहाँ पे इजाफा हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं इजाफा होगा। जम्मू कश्मीर एससी 48 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं 52.23 पर। जम्मू कश्मीर एसटी की हम बात करते हैं, अब देखिए जम्मू कश्मीर में आईटीबीपी की और बीएसएफ की वैकेंसी है जम्मू कश्मीर में। तो यहाँ पर वैकेंसी की हम बात करते हैं, 16 वैकेंसी है एससी की, सोलह ती अड़तालीस, तीन गुना है। इसमें से 12, 13, 15 तक के जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर आउट हो जाते हैं। फिर पीछे जो बचता है उसमें आप एक से डेढ़ नंबर से ज़्यादा का इजाफा यहाँ पे नहीं होगा। यही एसटी में भी एक से डेढ़ नंबर ही इजाफा यहाँ पर हो पाएगा। एसटी की चौबीस वैकेंसी है, चौबीस के पीछे बहत्तर कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, यानी पूरा पूरा तीन गुना कैंडिडेट्स अवेलेबल है। तो दोस्तों <clears throat> ये जो कट ऑफ है बॉर्डर का, इसके हम आगे बढ़ते हैं। इसमें जम्मू कश्मीर ओबीसी की बात करते हैं, एक सौ अड़सठ कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, उसके पीछे छप्पन वैकेंसी है, पूरा पूरा तीन गुना है। डेढ़ नंबर का इजाफा इसमें कर दीजिए, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। जम्मू कश्मीर 123 वैकेंसी यूआर की है, पूरा पूरा तीन गुना है, बावन पॉइंट नौ आठ यानी कि लगभग तिरपन पे है। तो पचपन से ऊपर जिन कैंडिडेट्स को मार्क्स हैं वो लोग यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। उसका देखिए मैं वजह आपको बता देता हूँ कि जो पाँच डिजिट तक जो लिया जा रहा है दशमलव के बाद में, इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स बराबर मार्क्स पे हैं, जबकि 2015 में बावन से डायरेक्ट तिरपन पर ही गया था, यानी कि पॉइंट्स में आपके मार्क्स नहीं थे 2015 में। मणिपुर की बात करते हैं, मणिपुर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एससी, तो मणिपुर में बॉर्डर की बात करते हैं तो मणिपुर में एससी में छः वैकेंसी है, लेकिन एक ही कैंडिडेट अवेलेबल है तो वो भर्ती हो जाएंगे। एसटी में तिरसठ वैकेंसी है, 47 कैंडिडेट्स हैं, सभी भर्ती हो जाएंगे। यूआर मणिपुर जो है 93 वैकेंसी है और मणिपुर के सिर्फ 80 कैंडिडेट्स हैं, सभी भर्ती हो जाएंगे। यानी मणिपुर की वैकेंसी फिर खाली जाती है। बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट ओबीसी के मणिपुर का एक भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है और ओबीसी की 24 वैकेंसी है, तो ये वैकेंसी जो खाली रहेगी वो मणिपुर जनरल डिस्ट्रिक्ट को शिफ्ट हो जाएगी, जनरल डिस्ट्रिक्ट के जो कैंडिडेट्स हैं उनको। मेघालय की हम बात करते हैं तो मेघालय में बीएसएफ की वैकेंसी है जिसमें एससी की एक वैकेंसी है और एससी के एक भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है। एसटी की इकसठ कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और 45 वैकेंसी है। तो 45 ये समझिए कि इकसठ कैंडिडेट्स को मेडिकल के लिए बुलाया है, तो उसमें 45, 44 इतना ही कैंडिडेट्स मेडिकल फिट हुआ है और वो कैंडिडेट्स जो फिट हुए हैं वो सभी मेघालय एसटी भर्ती हो जाएंगे। मेघालय ओबीसी की पांच वैकेंसी है लेकिन एक भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है, तो वो पांचों वैकेंसी जो है वो मेघालय जनरल डिस्ट्रिक्ट को शिफ्ट हो जाएगी। अब मेघालय यूआर का 102 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और वैकेंसी 34 है। यहाँ थोड़ा कंपटीशन हो जाता है, एक से डेढ़ नंबर का यहाँ पर इजाफा हो जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। मिजोरम की बात करते हैं, मिजोरम तो मिजोरम में एससी की वैकेंसी मिजोरम में नहीं है, मिजोरम एसटी 75 वैकेंसीज है। तो मिजोरम एसटी 75 पे कैंडिडेट्स 34 ही अवेलेबल हैं, तो जो candidates ST Mizoram border district जो फिट हो गए हैं वो सभी भर्ती हैं, किसी प्रकार का उनको टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। मिजोरम यूआर का 84 वैकेंसी है मिजोरम की, ओबीसी की भी नो वैकेंसी है लेकिन वो एक भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है। Mizoram UR 37 candidates available हैं और मिजोरम की वैकेंसी जो है वो 84 है। तो ये भी मिजोरम के भी जो हमारे साथी हैं जो 37 में जो फिट हो गए हैं वो सभी भर्ती हो जाएंगे। नागालैंड की बात करते हैं, नागालैंड एस एस टी, तो नागालैंड एससी की वैकेंसी नहीं है नागालैंड में, नागालैंड में एसटी 89 वैकेंसी है और नागालैंड एसटी सिर्फ 11 ही कैंडिडेट्स हैं, सभी भर्ती हो जाएंगे। नागालैंड यूआर 25 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं जबकि वैकेंसी 108 है, ये भी सभी भर्ती हो जाएंगे, कोई कट ऑफ की टेंशन इनको नहीं है, जो फिट है वो भर्ती हो जाएंगे। पंजाब एससी दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, इक्यावन पॉइंट नौ नौ यानी कि लगभग बावन पर रहा है। तो पंजाब की हम बात करते हैं, पंजाब एससी, पंजाब एससी का 82 वैकेंसी है। अब 82 के पीछे देखिए पूरा पूरा तीन गुना है, तो तीन गुना पूरा पूरा है, उसमें से एक गुना कैंडिडेट जो है यानी एक बटा तीन जो है वो मेडिकल आउट हो जाते हैं, पीछे बचता है दो गुना, एक वैकेंसी के पीछे दो लिया जाता है, तो बावन से ये साढ़े चौवन से ऊपर जो होंगे कैंडिडेट्स वो आराम से यहाँ पे सेलेक्ट होंगे। पंजाब में एसटी नहीं है, एक भी वैकेंसी एसटी के नहीं है पंजाब में। ओबीसी की साठ वैकेंसी है, साठ पे वही तीन गुना एक सौ अस्सी कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, तो ये भी आप ढाई से तीन नंबर का इजाफा इसमें कर दीजिए। और पंजाब यूआर 423 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और 423 के पीछे पंजाब का 141 यानी पूरा पूरा तीन गुना है, यहाँ पे ढाई से तीन गुना इजाफा इसमें भी आप कर दीजिए, क्योंकि जहाँ पर देखिए दोस्तों कैंडिडेट्स कम होते हैं वहाँ पर कट ऑफ जो है वो बढ़ती है। राजस्थान की बात करते हैं हम, राजस्थान में भी पूरा पूरा अच्छा कंपटीशन है राजस्थान में और पूरे पूरे तीन गुना कैंडिडेट्स यहाँ पर रहेंगे। राजस्थान एससी में बयालीस वैकेंसी है, तो बयालीस के पीछे यहाँ पर देखिए 126 पूरा पूरा तीन गुना है, अड़सठ पॉइंट दो चार, तो सत्तर से ऊपर इसमें जिनको जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स हैं वो यहाँ सेलेक्ट हो जाएंगे। राजस्थान एसटी 102 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, जबकि चौंतीस पूरा पूरा तीन गुना है यहाँ पर। यहाँ पर भी आप चौवन पॉइंट दो पाँच है, तो चौवन पॉइंट दो पाँच का मतलब है यहाँ पर जिसको fifty six point दो पाँच तीन दो दो से ऊपर जिनके मार्क्स होंगे, दो नंबर इजाफा इसमें मान के चल रहे हैं हम कि वो लोग यहाँ सेलेक्ट हो जाएंगे। राजस्थान ओबीसी एक सौ तिरपन कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, छिहत्तर पॉइंट सात नौ, लगभग ढाई नंबर का इजाफा आप यहाँ पर कर दीजिए। और राजस्थान यूआर तीन सौ पचहत्तर है और राजस्थान 125 है वैकेंसी, यानी पूरा पूरा तीन गुना है, तीन नंबर तक का इजाफा आप बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में आप कर दीजिए। कोई वैकेंसी राजस्थान बॉर्डर की खाली नहीं जाएगी, खाली नहीं रहेगी तो वो जनरल डिस्ट्रिक्ट को भी शिफ्ट नहीं होगी। अब हम बात करते हैं त्रिपुरा की। त्रिपुरा एससी, त्रिपुरा एससी की बीस वैकेंसी है, बीस वैकेंसी जो है उसके पीछे साठ कैंडिडेट्स हैं, thirty seven point eight seven, तो thirty seven point eight seven, eight, thirty nine, thirty nine point five से जिनको ऊपर है वो कैंडिडेट्स यहाँ भर्ती हो जाएंगे। एसटी, एसटी में अड़तीस, त्रिपुरा एसटी अड़तीस वैकेंसी है, अड़तीस के पीछे पूरा पूरा तीन गुना कैंडिडेट्स है, तो तैंतीस पॉइंट चार सात है। यहाँ पर लगभग डेढ़ नंबर का आप इजाफा कर लीजिए, क्योंकि कट ऑफ डाउन है, बिल्कुल तैंतीस पर है, तो ज़्यादा मार्क्स का इजाफा इसमें होने का चांस नहीं है। ओबीसी दो वैकेंसी है त्रिपुरा बॉर्डर की और छः कैंडिडेट हैं। इसमें कुछ भी कहना मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि यदि छः के छः फिट हो गए हैं तो आपको पता है जिन दो कैंडिडेट्स को सबसे ज़्यादा मार्क्स होंगे वो भर्ती हो जाएंगे, और यदि छः के छः अनफिट हो गए हैं तो वो दो वैकेंसी खाली चली जाएगी और वो त्रिपुरा ओबीसी जनरल डिस्ट्रिक्ट में शिफ्ट हो जाती है। त्रिपुरा यूआर की बात करते हैं हम तो इकसठ, इकसठ में भी पूरा पूरा तीन गुना है, thirty nine point nine eight यानी लगभग फोर्टी है, तो फोर्टी टू पॉइंट फाइव से ऊपर जिनका रहता है वो लोग त्रिपुरा यूआर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से सेलेक्ट हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश की हम बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश एससी पाँच सौ सत्ताईस, पाँच सौ सत्ताईस यहाँ पर एससी के कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और एक सौ छिहत्तर वैकेंसी है, यानी पूरा पूरा तीन गुना है, तो thirty nine point one three इसमें आप दो नंबर का इजाफा आप कर दीजिए, वो लोग भर्ती हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश एसटी नौ वैकेंसी है, नौ तीन सत्ताईस। इसमें कुछ बताना इसलिए मुश्किल हो जाता है कि सत्ताईस में से कितने कैंडिडेट्स फिट हुए हैं उस पर डिपेंड करेगा। अब सत्ताईस आपको पता है कि सत्ताईस में से आधे कैंडिडेट यदि हम फिट मान के चलते हैं तो मार्क्स जो है यहाँ पर ज़्यादा इजाफा होने का चांस नहीं है, एक नंबर तक हम मान सकते हैं इसमें। उत्तर प्रदेश ओबीसी पाँच सौ चौरानवे कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और उत्तर प्रदेश ओबीसी का वैकेंसी एक सौ अट्ठानवे है, पूरा पूरा तीन गुना दोस्तों छप्पन पॉइंट नौ छः यानी कि सत्तावन पर है ये, तो सत्तावन प्लस तीन साठ से ऊपर जिनको है ओबीसी वो कैंडिडेट्स निश्चित रूप से सेलेक्ट हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश यूआर इकसठ पर है कट ऑफ, तो इकसठ और तीन से साढ़े तीन मार्क्स यहाँ पर इजाफा कर देते हैं तो ये कैंडिडेट जो चौंसठ पॉइंट पाँच के आसपास जिनको रहता है उनका फुल चांस है सेलेक्ट होने का। उत्तराखंड में बासठ और कैंडिडेट्स कितना है वो भी हम देख लेते हैं, एक सौ छियासी और वैकेंसी जो है वो हम देख लेते हैं तो उत्तराखंड में एससी की जो है वो बासठ वैकेंसी है। बासठ का मतलब है पूरा पूरा तीन गुना है दोस्तों। अब तीन गुना में बासठ और तीन सिक्सटी फाइव, सिक्सटी ये सिक्सटी टू पॉइंट फाइव के आसपास है, फोर सिक्स, तो जिसको सिक्सटी फाइव मार्क्स से ऊपर हैं वो लोग आराम से सेलेक्ट होंगे। उत्तराखंड एसटी सत्ताईस नौ ही वैकेंसी है, सत्ताईस कैंडिडेट्स हैं। यहाँ थोड़ा बताना मुश्किल हो जाता है क्योंकि कितने कैंडिडेट्स इसमें फिट होते हैं, कम कैंडिडेट्स में ये अनुमान लगाना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
उत्तराखंड ओबीसी की हम बात करते हैं, एक सौ उनतीस कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, तियालीस वैकेंसी है, तियालीस के पीछे इसमें से अब आधे से ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पर अवेलेबल रहते हैं, चौंसठ पॉइंट पाँच है, इसमें ढाई नंबर का आप इजाफा कर दीजिए, वो कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाएंगे। उत्तराखंड यूआर 690, तो 690 का यहाँ मतलब 230 वैकेंसी है, 230 के पीछे पूरा पूरा तीन गुना है, पैंसठ पॉइंट सात नौ यानी कि साढ़े पैंसठ से ज़्यादा है, तीन नंबर तक इसमें बढ़ा दीजिए, तीन से साढ़े तीन मार्क्स इसमें इजाफा कर दीजिए, वो लोग सेलेक्ट हो जाएंगे। वेस्ट बंगाल की हम बात करते हैं तो वेस्ट बंगाल एससी बारह सौ सत्ताईस कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। और वेस्ट बंगाल वैकेंसी कितनी है? वैकेंसी 409, पूरा पूरा तीन गुना है दोस्तों, तीन नंबर का इजाफा यहाँ पर आप कर दीजिए। एस टी एटी नाइन वैकेंसी है, 89 के पीछे भी दो सौ सड़सठ, पूरा पूरा तीन गुना है, चौवालीस पॉइंट एक चार, तो चौवालीस साढ़े छियालीस से जिनको ज़्यादा है वो लोग यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। ओबीसी ग्यारह सौ उनासी कैंडिडेट्स हैं और ओबीसी तीन सौ तिरानवे, पूरा पूरा तीन गुना है, यहाँ पर ढाई से तीन नंबर का इजाफा यहाँ पर आप कर दीजिए, चालीस पॉइंट चार तीन है, इसमें ढाई नंबर हम बढ़ाते हैं तो चालीस, इकतालीस, बयालीस, तियालीस, तियालीस से फोर्टी थ्री से ऊपर जिनको है वो लोग यहाँ पर निश्चित रूप से सेलेक्ट होने का फुल चांस है। और यूआर में चौवालीस पॉइंट चार पाँच रहा है, पूरा पूरा तीन गुना कैंडिडेट्स अवेलेबल है, तो चौवालीस पॉइंट चार पाँच, साढ़े चौवालीस और तीन से सवा तीन नंबर तक आप इजाफा कर दीजिए, साढ़े तीन अधिकतम कर दीजिए, उससे ज़्यादा यहाँ पर भी नहीं बढ़ेगा। तो दोस्तों ये बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का आपको जो डिस्कशन हमने किया है, अब इसमें देखिए कुछ लोगों को इसमें आपत्ति हो सकती है, कुछ लोग ये कहते हैं कि इतना नहीं बढ़ेगा, तो जो बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा वो हमने आपके द्वारा प्रोवाइड किए गए मार्क्स प्लस कितने कैंडिडेट्स फिट हुए, प्लस कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जहां पर इसी दौरान कांस्टेबल लेवल के दूसरे एग्ज़ाम भी आयोजित किए गए और कुछ कैंडिडेट्स उस एग्ज़ाम्स में सेलेक्ट होने के बाद में एब्सेंट रह जाते हैं, तो वो भी कट ऑफ निर्धारण में बहुत फ़र्क डाल देता है। यदि कैंडिडेट्स मेडिकल में प्रेजेंट रह गए हैं और उसके बाद वो ज्वाइन नहीं करते हैं तो देखिए वो तो वैकेंसी खा जाते हैं वो। लेकिन यदि कैंडिडेट मेरिट में आ रहे हैं और वो मेडिकल में एब्सेंट हो जाते हैं तो वो वैकेंसी जो है वो नीचे शिफ्ट हो जाती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि कोई आपको आपत्ति है तो आप भी अपने विचार रखें, उसका भी हम सुझाव ज़रूर देंगे, आपको रिप्लाई करेंगे। आप इससे सहमत नहीं हैं तो गलत कमेंट ना करें। गलत कमेंट से देखिए आपका जो है चरित्र जो है आपका ही उजागर होता है, उससे हमें कोई विशेष फ़र्क नहीं पड़ता है।
दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब रुकना नहीं, थमना नहीं, अब ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।